Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. Guys, सबसे पहले तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब बटन हिट कर दो, ठीक है, और लेक्चर को शेयर ज़रूर कर देना। अगर आपको लगता है कि कंटेंट आपको अच्छा मिल रहा है तो शेयर ज़रूर करना, क्योंकि अल्टीमेटली वही एक सोर्स ऑफ एनकरेजमेंट है बेटा। एग्रीकल्चर के Previous Year Questions डिस्कस कर रहे हैं एंड, uh, पार्ट 6 है ये हमारा। ऑलरेडी आपको 5 पार्ट्स मिल चुके हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, यहाँ पर आपको लिंक भी दिख जाएगा उस प्लेलिस्ट का, तो वो पिछले 5 पार्ट्स भी देख लेना। पाँच छः पाँच छः क्वेश्चन करते हैं हर लेक्चर के अंदर, ठीक है। एंड अगर आप nabard grade A के लिए इस बार प्रिपेयर कर रहे हो या ibpsafo या किसी भी एग्रीकल्चर बेस्ड एग्जाम के लिए, तो 2000 प्लस MCQs का एक नॉन वीडियो कोर्स भी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बहुत ही चीप रेट्स पे उस कोर्स को बनाया गया है ताकि हर कोई चीप, अब आपको लगेगा सर अपने कोर्स को ही चीप बोल रहे हो, चीप से मेरा मतलब है कि सस्ता उसको रखा गया ताकि हर कोई उसको अफोर्ड कर सके। और अभी उस पर 30% ऑफ भी चल रहा है, EARLY30 कोड यूज़ करके। एंड किसी की अगर पेइंग कैपेबिलिटी के अंदर प्रॉब्लम है बेटा तो वो मेरे से कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं आपको लेक्चर के एंड में भी दे, दे दूंगा अभी, ठीक है। शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। इनमें से कौन सा सॉइल अमेंडमेंट यूज किया जाता है अगर आपका सॉइल जो है वो सोडिक है? ओके, सोडिक सॉइल्स की रिक्लेमेशन के लिए। सोडिक सॉइल्स क्या होते हैं, in one of the lectures मैंने अभी डिस्कस भी किया था। ओके, एंड ये जो सॉइल अमेंडमेंट है ये चीप भी है, यानी कि सस्ता भी है और इजीली मिल भी जाता है मार्केट में। ऐसा नहीं है कि इसकी अवेलेबिलिटी नहीं रहेगी मार्केट में, इजीली अवेलेबल भी है मार्केट में और सस्ते दामों में भी मिल जाता है। Option A gypsum, B ammonium sulphate, C lime, D iron pyrite and E ammonium nitrate. Okay, easy question है। ibpsafo 2022 जो भी जनवरी में हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था। And the right answer guys over here is option A gypsum, ठीक है। अच्छा, जब मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ ना, क्योंकि ये रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको यूट्यूब के ऊपर मिल रहे हैं, तो जब मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ तब अल्टीमेटली आप उस क्वेश्चन को देख के वीडियो को चाहे पॉज कर लिया करो, खुद से पहले उसको क्वेश्चन को अच्छे से समझ करके आंसर करो, उसके बाद Explanation देखो, तब ज़्यादा फायदा होगा। और अभी मैं आपका मैराथन सेशन भी प्लान कर रहा हूँ। मैराथन सेशन बेसिकली क्या होगा, जैसे आपके 40 क्वेश्चंस ARD के होते हैं ना और 40 ESI के होते हैं, तो 80 क्वेश्चंस का ये मॉक होगा एक तरीके से, ठीक है। एक मॉक टेस्ट होगा 80 क्वेश्चंस का सिंगल गो में। ओके, और इसको हम प्लान कर रहे हैं मंडे को, that is, uh, eighth of August, ठीक है। और ये लाइव रहेगा 7 PM से। अभी मैं सेशन भी क्रिएट कर दूंगा, ये थोड़े टाइम में आपको सेशन रिफ्लेक्ट हो जाएगा, अ, बना हुआ लाइव सेशन होगा, तो इसको आप ज़रूर अटेंड कीजिएगा। इसके अंदर प्रोसेस वही रहेगा, एक एक करके पहले क्वेश्चंस आएंगे एंड अल्टीमेटली फिर हम डिस्कस करेंगे। आप पूरा पहले क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे, उसके बाद फिर Explanation होगी, ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है, कितने मार्क्स आपको आए and all. Okay, all right. So gypsum बेटा, ऐसा सॉइल अमेंडमेंट है जिसको सोडिक सॉइल्स में रिक्लेम करने के लिए यूज़ किया जाता है। चीप भी है और इजीली अवेलेबल भी ये रहता है। ओके एंड प्लॉइंग आप कर सकते हैं, जिप्सम आप यूज़ कर सकते हैं सोडिक सॉइल्स को रिकवर करने के लिए, ठीक है। वाटर इम्पाउंडेड है जो उसको रिमूव कर दीजिए। एंड उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, प्रॉपर ड्रेनेज जो है वहाँ पर रहना चाहिए। एंड ग्रीन मेन्योर्स को भी आप अप्लाई कर सकते हैं at the rate of five tons per hectare अगर आपका सॉइल जो है सोडिक है उसको रिक्लेम करने के लिए। Next question, implement used for seed bed preparation. अच्छा जी, वीड रिमूवल और स्टबल जो बेसिकली क्रॉप हार्वेस्ट करने के बाद जो वेस्ट रह जाता है उसको रिमूव करने के लिए, और मैन्योर फर्टिलाइजर्स की मिक्सिंग के लिए भी सॉइल के साथ, इनमें से कौन से इंप्लीमेंट को यूज किया जाता है? Option A cultivator, B rotavator, C leveller, D plough या फिर E none of these. Okay जी, तो seed bed preparation, weed removal, stubble removal और मैन्योर और फर्टिलाइजर की मिक्सिंग, ये तीन काम है। आंसर यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन ए कल्टीवेटर। आंसर क्या है यहाँ पर करेक्ट आपका? कल्टीवेटर। तो कल्टीवेटर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये बेसिकली एक इंप्लीमेंट होता है, एक तो आपके जो क्लॉड्स होते हैं उसको ब्रेक करता है। क्लॉड क्या होते हैं? जो मिट्टी के पिंड बन जाते हैं थोड़े बड़े साइज के, उसको ब्रेक करता है, ठीक है। आपके सॉइल को का टिल्थ, एक फाइन टिल्थ क्रिएट करेगा, इसीलिए इसको टिलर या टूथ हैरो भी कहते हैं। ये भी क्वेश्चन में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। एंड जो आप लैंड ऑलरेडी प्लॉ कर चुके हो उसको फर्दर ये लूज करेगा सॉइल पार्टिकल्स को, ताकि एक बेटर ड्रेनेज क्रिएट हो सके, और इसको वीड्स को डिस्ट्रॉय करने में भी काम लेकर के आया जाता है। Next question, basic component of protein and chlorophyll constituent है, ठीक है जी, वेजिटेशन ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट है, स्केलेटल न्यूट्रिएंट है, अमीनो एसिड और प्रोटीन फॉर्मेशन में हेल्प करता है। ये कौन से न्यूट्रिएंट की बात हो रही है? बेसिकली आपको न्यूट्रिएंट आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बेटा option A nitrogen. Nitrogen will be the right answer. Nitrogen के बारे में अगर हम जानें, इसको किंग ऑफ प्लांट न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, ठीक है। एंड नाइट्रोजन जो है uh, इसको लीफ एब्जॉर्ब करती है एमाइड फॉर्म के अंदर। डार्क ग्रीन कलर प्लांट को ये uh, देता है। बेसिकली जो डार्क कलर होता है ना, डार्क ग्रीन कलर होता है प्लांट का, वो नाइट्रोजन की वजह से होता है। और नाइट्रोजन की अगर डेफिशिएंसी होती है तो येलोइंग ऑफ लीव्स भी इसी वजह से शुरू हो जाती है। वेजिटेटिव ग्रोथ को एनकरेज करता है, प्रोटीन का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है, क्वालिटी एंड सेक्युलेंस जो है वो इंप्रूव करता है। अब ये सेक्युलेंट प्लांट्स बेसिकली क्या होता है, ये प्लांट के वो पार्ट्स होते हैं जो थिक होते हैं, फ्लेशी होते हैं, और ये पानी को बेसिकली रिटेन करने का काम करते हैं। जो सेक्युलेंट पार्ट्स होते हैं, स्पेशली जो एरिड क्लाइमेट के जो प्लांट्स होते हैं उनको हम सेक्युलेंट्स बोलते हैं, क्योंकि वो पानी को रिटेन करके रखते हैं फ्यूचर यूज के लिए। फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ जी, which among the following is the highest priority brackish water fish. Brackish water basically क्या होता है? Salt water. Having high growth rate, growth rate इसका हाई है और टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस को भी टॉलरेट कर सकती है। तो ये तीन फीचर्स किस फिश के अंदर देखने को मिलते हैं? एक तो ब्रैकिश वाटर के अंदर है, दूसरा ग्रोथ रेट काफी अच्छा है, तीसरा टेम्परेचर फ्लक्चुएशन को टॉलरेट कर लेती है? A white prawn, B tiger prawn, C milk fish, D shrimp या ई लॉबस्टर। इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका बेटा option B tiger prawn. Tiger prawn के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। बॉटनिकल नेम जो है इसका that is called Penaeus monodon. Okay, काफी लार्ज साइज ये अटेन कर लेती है, ten to twelve pieces पर केजी आपको देखने को मिलेगा अगर आप मार्केट में खरीदने जाओगे। And size of five to seven pieces पर KG have been grown in ponds. Okay, तो पॉन्ड के अंदर पाँच से सात और अगर थोड़ा बड़ी वाटर बॉडी के अंदर जाओगे तो दस से बारह पीसेस पर केजी भी आ जाएंगे। सारी श्रिम्प्स के अंदर जिनको टेस्ट किया गया है ये फास्टेस्ट ग्रोइंग है। ओके, अगर आप पॉन्ड में देखते हो juveniles of three centimetre in length have grown to a size of seventy five to hundred grams in only five to six months. तीन सेंटीमीटर की जो जुवेनाइल फिशेज हैं, जो यंग फिशेज हैं, वो पचहत्तर से सौ ग्राम का वजन अटेन कर लेती हैं सिर्फ पांच से छह महीने में। और यही हमारा पॉइंट था ना क्वेश्चन के अंदर। Okay, due to its large size it brings a high price to the farmer. Farmer को अच्छा पैसा ला करके देगी और पीक सीजन में तो इसकी डिमांड बढ़ जाती है। इंडिया के अंदर साढ़े चार सौ रुपए किलो में भी ये बिकता है। वाइड रेंज ऑफ सेलिनिटी को टॉलरेट कर सकता है। हमारे क्वेश्चन में टेम्परेचर था, सेलिनिटी वाला पॉइंट नहीं था, लेकिन ये सेलिनिटी को भी टॉलरेट कर लेगा। 0.2 जो ऑलमोस्ट फ्रेश वाटर की कैटेगरी में आता है, 0.2 से लेकर के 70 पीपीटी ऑन एन एवरेज आप ये लगा लो कि एक जो ओशियनिक वाटर बॉडी होती है उसकी 33.33 पीपीटी जो है वो परसेंटेज जो है उसकी सेलिनिटी होती है, इसकी 70 पीपीटी है, तो काफी हाई सेलिनिटी है। तो देख रहे हो 0.2 से लेकर के 70। Okay, salinity within the range of 10 to 25 PPT has no appreciable effect on growth. 10 से 25 पे तो इफेक्ट भी नहीं पड़ेगा, ठीक है, 10 से 25 पे तो कोई इफेक्ट भी आता नहीं दिखेगा। Growth is reported to be slower at very low salinities. अगर बहुत ही ज्यादा लो सेलिनिटी हो जाती है तो कई बार ग्रोथ 10 से नीचे चली गई तो ग्रोथ के ऊपर इफेक्ट दिखेगा, लेकिन फिर भी टॉलरेट तो कर जाएगा वो उसको। टेम्परेचर भी देखो कितना टॉलरेट कर सकता है, seventy thirty seven point five degree Celsius का टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर सकता है और 12 डिग्री सेल्सियस भी। तो 12 से 37 डिग्री सेल्सियस कितनी वाइड रेंज हो गई, यही हमारे क्वेश्चन में था, ठीक है। 12 से नीचे गया तो फिर डेथ होनी शुरू हो जाएगी। It grows rapidly when fed either with animals or vegetable protein. Food conversion ratios are favorable. Value as low as 1.8 ratio 1 have been reported from Taiwan. तो फूड कन्वर्जन रेशियो भी इसका काफी अच्छा है। Hardy and not greatly distributed by disturb by handling, ठीक है, हैंडलिंग के अंदर भी ये काफी ज्यादा सपोर्ट करता है। तो अच्छा फिश है ग्रो करने के लिए। आपको ये सारे के सारे एडवांटेजेस देखने के बाद आइडिया लग जाता है कि अच्छा फिश है। और अगर आप दोबारा क्वेश्चन के ऊपर जाओ तो देख रहे हो ब्रैकिश वाटर प्रायोरिटी है, क्योंकि लो सैलिनिटी में जाकर के साइज कम होना शुरू हो जाता है। हाई ग्रोथ रेट है, ये भी पॉइंट हमने देख लिया, और फ्लक्चुएशन इन टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर सकता है, ठीक है जी।
इसके अंदर डायरेक्ट इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते थे कि टाइगर प्रॉन कितने टेम्परेचर को टॉलरेट कर सकता है, कितनी सेलिनिटी को टॉलरेट कर सकता है, ठीक है, इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चंस भी पूछ सकता है वो। लास्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं, क्रिकेट बॉल एंड कलीपत्ती are varieties of which crop, ठीक है, ये किस क्रॉप की वेराइटीज हैं? सपोता, बेर, गुआवा, पेयर और plum. Okay, so the right answer over guys here is sapota, जो आपका क्या होता है, चीकू, चीकू को सपोता कहते हैं, है ना। तो चीकू की कुछ इंपॉर्टेंट वेराइटीज जो ICAR की हैं वो आपके पास यहाँ पर स्टेट वाइज आ जाती हैं। आंध्र प्रदेश की क्रिकेट बॉल जो हमारे क्वेश्चन में है, कलीपत्ती, ये दोनों आंध्र प्रदेश की हैं। वो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ सकता था कि सपोता की ये जो वेराइटीज हैं क्रिकेट बॉल और कलीपत्ती, ये कौन सी स्टेट को बिलोंग करती हैं। कैलकटा राउंड, ओके, उसके बाद कीर्ति भारती, द्वारपुदी, पाला, PKM one, जौना वलसा, बेंगलोर, ववी वलसा, बिहार की बारामासी, गुजरात की कलीपत्ती, पीलीपत्ती, क्रिकेट बॉल, PKM one, Karnataka में भी cricket ball, Kalipatti, Calcutta round, DHS one, DHS two, Maharashtra में कलीपत्ती, धोला दीवानी, क्रिकेट बॉल, मुरब्बा, उड़ीसा में क्रिकेट बॉल, कलीपत्ती, तमिलनाडु में पाला, क्रिकेट बॉल, गुत्थी, CO one, CO two, PKM one, Uttar Pradesh में बारामासी, वेस्ट बंगाल में क्रिकेट बॉल, कैलकाटा राउंड, बारामासी, बहाराऊ एंड गंदेवी बरादा। तो ये एक रफ आइडिया आपको रहना चाहिए दिमाग के अंदर कि हाँ यार ये सपूता की वैरायटीज हैं, इजीली आंसर कर दोगे। देखो ये 2022 में क्वेश्चन पूछा है, ibps afo 2022 का क्वेश्चन है, तो ये मत लेना कि मैं अपनी मर्जी से बना करके ले आया कि सर इतने मुश्किल क्वेश्चन थोड़ी आएंगे, और ये सेम क्वेश्चन नाबार्ड के अंदर भी पूछे जा सकते हैं। ओके गाइस, चलिए तो इस लेक्चर के लिए दोस्तों इतना ही। पीडीएफ तो आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल ही जाएगा, पिछले सारे पांच लेक्चर्स की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम के ऊपर ऑलरेडी डाल दी है। ओके, कोई भी दिक्कत हो आप मेरे को Whatsapp कर सकते हो, मेल कर सकते हो, टेलीग्राम का जो लिंक डिस्क्रिप्शन में है वहाँ से आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, यूट्यूब पर कमेंट कर सकते हो, किसी भी सोर्स से आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो। एंड uh, अगर आपको लगता है कि आपको एमसीक्यू कोर्स चाहिए, आपको कोई उसके रिलेटेड बात करनी है, तो वो भी आप मुझे Whatsapp या टेलीग्राम पे बता सकते हैं। चलिए मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and bye.